हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है टाइप ऑफ research. अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा हो तो हमने डिस्कस किया था इंट्रोडक्शन ऑफ research, जिसमें हमने research की डेफिनेशन देखी, methods ऑफ एक्वायरिंग नॉलेज देखे। उसमें मैंने तीन तरीके बताए थे, problem solving, scientific method and research. तो research एक साइंटिफिक स्टडी है, एक एनालिसिस है, और ये कितने तरीके से की जा सकती है वही हम आज डिस्कस करेंगे। बोर्ड पर साफ दिखा हुआ लिखा हुआ है टाइप्स ऑफ research, तो मैं आपको डिस्क्राइब कर रहा हूँ, जैसे जैसे मैं बताता जाऊँ वैसे आप समझते जाएं। टाइप ऑफ research दो भागों में हमने बांटा है, based on approaches of studying variables, यानी वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि वेरिएबल्स क्या होते हैं। Variables means the facts which can vary. Simple भाषा में मैं अगर आपको समझाऊं तो ऐसे फैक्ट्स जो बदल सकते हैं and which can be measured, जिन्हें नापा जा सकता है, जैसे कि हाइट है, वेट है। वो धीरे धीरे जैसे जैसे मेरे लेक्चर आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि वेरिएबल्स क्या हैं। फिलहाल आपको सिर्फ इतना ही ध्यान रखना है कि वेरिएबल्स मीन्स ऐसे फैक्ट, ऐसी यूनिट या ऐसा डेटा जो मेजर किया जा सकता है और जो चेंज होता रहता है। तो वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर research का क्लासिफिकेशन। और दूसरा हमारा टॉपिक है पर्पस ऑफ कंडक्टिंग research, कि research का पर्पस क्या होना चाहिए, उस आधार पर research कितने तरह की हो सकती है। दोबारा बोल रहा हूं, वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर research कितने तरह की हो सकती है और research जो कंडक्ट की जा रही है उसका पर्पस क्या है, उस आधार पर research कितने तरह की हो सकती है। दोनों ही पार्ट में दो दो तरह की research लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर very famous quantitative and qualitative research, quantitative research and qualitative research, and based on the purpose, purpose के आधार पर research होती है दो तरह की, basic research and applied research. एक बार दोबारा, आज का जो हमारा फोकस रहेगा that would be completely on the quantitative research and qualitative research. But पहले मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन दे देता हूं। Quantitative एंड qualitative तो हम डिस्कस करेंगे, इधर आ जाते हैं। पर्पस के आधार पर research दो तरह की होती है, basic research and applied research. जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, पर्पस के आधार पे, जिसमें बेसिक research की हिंट है विदाउट एनी स्पेसिफिक पर्पस। ऐसी research जो किसी फिनोमिना को एक्सप्लोर तो करती है, डिस्क्राइब तो करती है, बट उसका कोई स्पेसिफिक पर्पस नहीं होता है, that is called basic research. और डिटेल में हम हमारे आगे वाले वीडियो में देखेंगे। नेक्स्ट है अप्लाइड research. नाम से ही पता लग रहा है, अप्लाइड मींस ऐसी research जिसे प्रैक्टिकल एप्लीकेशन करने के लिए बनाया गया हो, ऐसी research जिसे कहीं अप्लाई करने के लिए बनाया गया हो, प्रैक्टिकली कहीं एप्लीकेशन करने के लिए बनाया गया हो, यानी मैं ये कह सकता हूं कि ऐसी research जिसका कोई स्पेसिफिक पर्पस होता है उसे क्या कहते हैं? Applied research. दोबारा एक बार, विदाउट एनी स्पेसिफिक पर्पस अगर कोई थ्योरी हम एक्सप्लोर कर रहे हैं उसे बेसिक research कहते हैं, और जिसके पीछे कोई पर्पस है जिसे हम क्लिनिकली या प्रैक्टिकली अप्लाई करना है उसे हम कहते हैं अप्लाइड research. फर्दर डिटेल हम आने वाले वीडियो में देखेंगे। वापस आ रहे हैं इधर, वेरिएबल्स के आधार पे स्टडी या research दो तरीके की होती है, quantitative एंड qualitative. आइए देखिए, quantitative first, inquiry of research problem, inquiry of research problem measured with, ध्यान दीजिएगा, ऐसी research प्रॉब्लम। अब आप सोच रहे हो ये research प्रॉब्लम क्या है, क्या ये कोई समस्या है? नहीं, ये कोई समस्या नहीं है। research प्रॉब्लम मतलब वो टॉपिक जिस पर हम स्टडी करने जा रहे हैं। बहुत सारे स्टूडेंट, nursing स्टूडेंट स्पेशली, जो बेसिक जब research पढ़ते हैं, first G N M second year third year में जब स्टार्ट होता है, तो वो research प्रॉब्लम शब्द को ही नहीं समझ पाते। उन्हें लगता है कि research प्रॉब्लम पता नहीं क्या कोई समस्या है या कोई जो research इस करने में जो प्रॉब्लम आएगी वो है। मैं आपको एक सिंपल सेंटेंस में बता रहा हूँ, research प्रॉब्लम मतलब वो टॉपिक, वो टॉपिक जिस पर आप स्टडी करने जा रहे हैं। research प्रॉब्लम उस टॉपिक को बोलते हैं जिस पर आप स्टडी करने जा रहे हैं। तो मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ऐसी research टॉपिक, सिंपल बोलूं तो ऐसा research प्रॉब्लम जो कि मेजर किया जाता है, ध्यान दीजिएगा कि क्या लिख रहा हूं, मेजर किया जाता है विद नंबर्स, विद नंबर्स। नाम से ही पता लग रहा है quantitative, क्वांटिटी, यानी ऐसी research प्रॉब्लम जो बेस्ड होगी मेनली नंबर्स पर या न्यूमेरिक्स पर, उसे कहेंगे quantitative. इधर आ जाइए, ऐसी inquiry in depth which is in narrative form, इसकी बात बाद में करेंगे। ऐसी research जो नंबर से डील होगी, आगे चलिए, या ऐसी research जिसमें स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स, संख्या, सांख्यिकी यूज की जाएगी, उसे कहते हैं quantitative research. दोबारा, स्टेटिस्टिकल मेथड पर बेस्ड research को क्या कहते हैं? Quantitative research. और जो किसी क्वालिटी या फिनोमिना पर बेस्ड होती है, ध्यान दें, जो किसी क्वालिटी या फिनोमिना पर बेस्ड होती है उसे कहते हैं qualitative research. या मैं बोल सकता हूं कि ऐसी research जो कि डेप्थ स्टडी है, डेप्थ स्टडी है नरेटिव फॉर्म में, ध्यान दें, not in numeric form, not in numeric form, किस फॉर्म में है? Narrative form. Narrative का मतलब वर्णन, वर्णात्मक या एक्सप्लेनेशन, लेकिन not used in numbers.
Not use in statistical method. Means यहां पर हमें कोडिंग मिलेगी, यहां पर हमें इंडेक्सेस मिलेंगे, बट नंबर्स नहीं मिलेंगे। तो एक ट्रिक हमारी हो गई नंबर्स से डील करने वाली research quantitative, और किसी फिनोमिना से नैरेटिव फॉर्म में डील करने वाली research qualitative. आगे चलिए, फिर दूसरी समस्या आती है या दूसरा पॉइंट हमारा आता है कि डेटा कलेक्शन कैसे होगा, कैसे होगा डेटा कलेक्शन। बिल्कुल जैसे कि मैंने हिंट दे दी, data collected in numerical form, जबकि मुझे यहां क्या लिखना चाहिए, अब आपको आइडिया लग गया होगा, data collected in descriptive form. दोबारा, ऐसी research जिसमें डेटा कलेक्शन किया जाता है न्यूमेरिक फॉर्म में, that is quantitative. ऐसी research जिसमें डेटा कलेक्शन किया जाता है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, वर्णनात्मक फॉर्म में, डिस्क्राइब करके किसी फिनोमिना को, उसे कहते हैं qualitative research. आगे चलिए, एक और डिफरेंस कंपटीशन एग्जाम में पूछ लेता है आ, कि ये एक ऑब्जेक्टिव मेथड है, जबकि qualitative research एक सब्जेक्टिव मेथड है। ये लाइन अभी आपको समझ में नहीं आएगी, मैं इसको थोड़ा और एक्सप्लोर करूंगा, बट अभी फ़िलहाल इतना याद कर लें कि ये एक ऑब्जेक्टिव मेथड है और ये एक सब्जेक्टिव मेथड है। आगे चलते हैं, quantitative. चलिए इस लाइन को ही थोड़ा सा और एक्सप्लोर करते हैं, ऑब्जेक्टिव मेथड और सब्जेक्टिव मेथड किस आधार पर रखे गए हैं। देखिए इस पर आ रहा हूं, इससे समझ में आएगा। जैसा कि हमें पता लग गया कि qualitative, क्वालिटी, किसी क्वालिटी पर research, किसी फिनोमिना पर research, और ऐसा फिनोमिना जो कि कैसे घटित हुआ है, नेचुरली, नेचुरली, जिसमें कोई एक्सपेरिमेंटेशन नहीं है, जिसमें कोई प्रयोग नहीं है, सिर्फ वो। मैं एक एग्जांपल देता हूं, जैसे कि सपोज आप स्टडी कर रहे हैं qualitative study on female foeticide mothers, they have underwent for female foeticide. Means ऐसी मदर्स पर आप स्टडी कर रहे हैं जो फीमेल फोर्टिसाइड जैसी घटनाओं से गुजर चुकी हैं या जिन्हें इस समस्या का सामना करना पड़ा है। तो मेरा जो सब्जेक्ट रहेगा वो वो मदर्स रहेंगी जो इस घटना से गुजर चुकी हैं फीमेल फोर्टिसाइड से, यानी नेचुरली उनके साथ ये इंसिडेंस हुआ है। मेरा सब्जेक्ट वो मदर्स हैं जिनके साथ ये इंसिडेंस हुआ है और उस फिनोमिना से डायरेक्ट मैं डेटा कलेक्ट कर रहा हूं, जबकि यहां ऐसा नहीं है। यहां जो मेरा सब्जेक्ट है वो नेचुरली उनके साथ में एज it is जैसे वो घटना घटित हुई है उनसे मैं डेटा कलेक्ट कर रहा हूं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, qualitative, पर not in numeric form. जबकि यानी यानी मैं मेरे सब्जेक्ट से उनके ओपिनियंस लेकर डेटा कलेक्ट कर सकता हूं, उनके एक्सपीरियंसेस से डेटा कलेक्ट कर सकता हूँ या उनकी फीलिंग्स ऑफ ए इंडिविजुअल, उनकी फीलिंग्स से डेटा कलेक्ट कर सकता हूँ। जब हम डायरेक्टली उस इंडिविजुअल से डेटा कलेक्ट कर रहे हैं तो ये क्या कहलाएगा? Subjective method, subjective method. जबकि ये डेटा कलेक्शन में मैं सर्वे कर सकता हूँ, सर्वे इन the sense कि मैं पोल्स कर सकता हूँ, पोल्स पोल्स कर सकता हूँ मैं इसके अंदर और भी है, जैसे मैं चलिए इसको ऐड कर देंगे हम, तो पोल्स कर सकता हूँ, एक्सपेरिमेंटेशन एक्सपेरिमेंटेशन करके कर सकता हूँ, नॉन एक्सपेरिमेंटेशन करके कर सकता हूँ। कई तरीके हैं यहाँ पर डेटा कलेक्शन के। जबकि यहाँ मैं इंटरव्यू कर कंडक्ट करके कर सकता हूँ, किसी पर्टिकुलर केस स्टडी करके कर सकता हूँ। चलिए एक बार और समझ लेते हैं दोबारा से, ठीक है। देखिए, quantitative research ऐसी research जिसमें न्यूमेरिक्स का यूज़ किया जाता है, जिसमें स्टैटिस्टिकल टेक्निक का यूज़ किया जाता है और जिसमें डेटा कलेक्शन किया जाता है न्यूमेरिकल फॉर्म में। जबकि ऐसी research जिसमें नैरेटिव फॉर्म में होती है, किसी फिनोमिना को नेचुरली हम असेस करते हैं। यानी जैसे एक और एग्जांपल दूं मैं आपको कि सुनामी विक्टिम्स से मैं डेटा कलेक्ट कर रहा हूं और उनके एक्सपीरियंसेस पर मैं research कर रहा हूं। तो जो सुनामी से गुजरे हैं, a qualitative study in the village of Tamil Nadu on the victims of tsunami, ये मेरा टॉपिक है सपोज। तो सुनामी विक्टिम्स जो रहे हैं उनसे एक्सपीरियंस, उनसे फीलिंग्स मैं इकट्ठी कर रहा हूँ, उस फिनोमिना को मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ नेचुरली, तो वो कौन सी research आएगी? Qualitative research. जबकि मैं कोई न्यूमेरिक्स का यूज इस मेथड में नहीं करूँगा। जबकि यहाँ पर टॉपिक भले ही सेम हो पर मैं वहाँ पर स्टेटिस्टिकल का यूज़ करूँगा। यहाँ टॉपिक में एक एग्जांपल दे सकता हूँ कि इंटेंसिव केयर यूनिट में, आई सी यू में मैं प्रिविलेंस ऑफ बेड सोर्स पर स्टडी कर रहा हूँ, descriptive study on the prevalence of bed sores in the patient admitted in I C U. तो यहाँ पर मुझे स्टेटिस्टिकल नंबर लेने पड़ेंगे। आगे चलते हैं। यहाँ डेटा कलेक्शन होता है न्यूमेरिकल फॉर्म में, जबकि यहाँ डेटा कलेक्शन होता है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में। ये डिस्क्रिप्टिव फॉर्म ऐसे हो सकती है कि मैं किसी सब्जेक्ट से ओपिनियन ले रहा हूँ, एक्सपीरियंसेस इकट्ठे कर रहा हूँ, फीलिंग्स इकट्ठी कर रहा हूँ, यानी कि मैं ऐसे कह सकता हूँ कि ये एक सब्जेक्टिव मेथड है। यहाँ मैं यहाँ मैं ग्रुप इंटरेक्शन के थ्रू डेटा कलेक्शन कर सकता हूं, या वन टू वन बेसिस पे भी कर सकता हूं, जैसे एक एक करके भी कर सकता हूं और ग्रुप इंटरेक्शन के थ्रू भी कर सकता हूं। इसके अलावा मैं ज़रूरी नहीं है कि ग्रुप इंटरेक्शन करूं, मैं खुद ऑब्जर्वेशन करके भी डेटा कलेक्शन कर सकता हूं डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन के थ्रू। जबकि इसकी खासियत है, आपने सुना होगा, इसकी खासियत है quantitative research दो तरह की होती है, एक्सपेरिमेंटल एंड नॉन एक्सपेरिमेंटल। यानी जैसा कि नाम से पता लग रहा है, यहाँ तो एक्सपेरिमेंट से गुजरना पड़ेगा, या जिसमें एक्सपेरिमेंट से गुजरना नहीं पड़ेगा बट न्यूमेरिकल फॉर्म लगाना, अप्लाई करना नेसेसरी है, उसे कहेंगे नॉन एक्सपेरिमेंटल। जबकि यहाँ न्यूमेरिक्स फॉर्म का ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ मैंने समझाई है आपको। इसके अलावा एक बार और समराइज़ कर लेते हैं, फिर मैं दोनों के बीच में डिफरेंस आपको बता दूंगा। हमारा टॉपिक था टाइप ऑफ research, बस दो मिनट ध्यान दीजिएगा, दो मिनट में एक बार समरी कर लेते हैं। दो तरह की research होती है, वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर और पर्पस ऑफ research, कि research का पर्पस क्या है उसके आधार पर। वेरिएबल्स की स्टडी के आधार पर दो तरह की, quantitative and qualitative, and purpose के आधार पर बेसिक और अप्लाइड। इधर चलते हैं पहले बेसिक research मतलब जिसका कोई स्पेसिफिक पर्पस नहीं है, जबकि अप्लाइड जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है फॉर the application या फॉर the practical use, जिसमें हमें सपोज कोई प्रॉब्लम है उसका हमें इमीडिएट सॉल्यूशन चाहिए, तो हमें प्रैक्टिकली या उस एप्लीकेशन के लिए जो research करनी पड़ेगी वो अप्लाइड research होगी। इनकी बातें नेक्स्ट टाइम पे करेंगे, फिलहाल इधर आ जाते हैं। वेरिएबल्स के आधार पे दो तरीके की होती है, quantitative एंड qualitative. जैसा कि नाम से पता लग रहा है, quantitative यानी ऐसी research स्टडी या research प्रॉब्लम या research टॉपिक जिसमें क्वांटिटी का यूज़ किया जाए, नंबर्स का यूज़ किया जाए या स्टैटिस्टिकल परफॉर्मेंस दिखाई जाए, उसे कहते हैं quantitative. ये दो तरह की हो सकती है, एक्सपेरिमेंट करके या बिना एक्सपेरिमेंट के भी न्यूमेरिक्स यूज़ करके, यानी एक्सपेरिमेंटल एंड नॉन एक्सपेरिमेंटल। आगे चलते हैं, डेटा कलेक्शन यहाँ होगा न्यूमेरिक फॉर्म में, जबकि डेटा कलेक्शन यहाँ होगा डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, यानी ऐसा फिनोमेना जो नेचुरली हैपन्ड हुआ है वहीं से हम डायरेक्ट डेटा कलेक्शन करेंगे, जैसे ओपिनियन, एक्सपीरियंस, फीलिंग्स वगैरह वगैरह। जैसे मैंने बताया कि quantitative research दो तरह की होती है, ऐसे ही qualitative research भी कई तरह की होती है। इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे, जैसे case history method, grounded theory, phenomenological, action research, ethnography, कई तरह की qualitative research भी होती है। बट इन शब्दों को मैं यूज़ करूंगा तो अभी हम सिर्फ एक सुपरफिशियल ओवरव्यू देख रहे हैं। वापस आ जाएं, ये एक ऑब्जेक्टिव मेथड है क्योंकि यहाँ हमें एक्सपेरिमेंटेशन के थ्रू या न्यूमेरिक फॉर्म में गुजरना पड़ता है, जबकि यहाँ तो हम सब्जेक्ट से डायरेक्ट डेटा कलेक्ट कर रहे हैं किसी फिनोमिना या उनके लाइव एक्सपीरियंसेस लाइव एक्सपीरियंस है, जैसा मैंने फीमेल फोर्टिसाइड वाला एग्जांपल दिया, the mothers who are underwent for female foeticide, तो जिनके साथ ये घटना घटित हुई है, या जो सुनामी वाला एग्जांपल दिया कि in the village of Tamil Nadu जो सुनामी से सफ़र किए हैं वो विक्टिम्स, उनसे हम लाइव एक्सपीरियंसेस ले रहे हैं। तो ये कैसा मेथड है? सब्जेक्टिव मेथड। हिंट बना लीजिएगा, qualitative एक सब्जेक्टिव मेथड है जबकि quantitative एक ऑब्जेक्टिव मेथड है। अच्छा जी, एक और बात लास्ट, qualitative research करते क्यों हैं और quantitative research करते क्यों हैं, तो वो लास्ट लाइन में लिखा हुआ है कि किसी हाइपोथीसिस को टेस्ट करने के लिए quantitative research करते हैं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर ये हाइपोथीसिस क्या होती है। फिलहाल सिर्फ इतना याद रखना है कि ये जो प्रॉब्लम थी हमारी research प्रॉब्लम, क्या हिंट बताई थी? research प्रॉब्लम मतलब research टॉपिक जो था हमारा जिस पे मैं स्टडी करने जा रहा हूं, उसको एक स्टेटमेंट के रूप में लिखना। सपोज सपोज मुझे स्मोकिंग कॉजेज लंग कैंसर, मुझे स्मोकिंग कॉजेज लंग कैंसर, ऐसा मेरा मानना है, ऐसा मेरा मानना है। ये मेरी research प्रॉब्लम नहीं है अभी, ये बस मेरा एक अजम्पशन है, स्मोकिंग कॉजेज लंग कैंसर। इसको मैं हाइपोथेसिस में कन्वर्ट करूंगा, यानी एक रिटन स्टेटमेंट में लिखूंगा, रिटन स्टेटमेंट में कि स्मोकिंग कॉजेज लंग कैंसर, ये कई तरह की से पॉजिटिव नेगेटिव, वो आगे वाले वीडियो में आपको पता चलेगा, direct hypothesis, non directional hypothesis. But फिलहाल हाइपोथेसिस मतलब जो research प्रॉब्लम है इसको एक टॉपिक के रूप में लिखना, एक स्टेटमेंट के रूप में लिखना, वो हाइपोथेसिस कहलाती है। और इस हाइपोथेसिस को मैं टेस्ट करूंगा मेरी स्टडी में, यानी ये ये जैसे suppose for example smoking causes lung cancer, इसको मैं टेस्ट करूंगा एक्सपेरिमेंट के थ्रू या नॉन एक्सपेरिमेंट के थ्रू। ये काम जिसमें किया जाता है उसे quantitative research कहते हैं। इसको दोबारा समझ लेते हैं। हाइपोथेसिस मतलब एक रिटन स्टेटमेंट, किसका? आपके research टॉपिक का, research प्रॉब्लम का। और इस research टॉपिक को टेस्ट करने के लिए कौन सा मेथड यूज किया जाता है? quantitative मेथड, एक्सपेरिमेंट के थ्रू या बिना एक्सपेरिमेंट के थ्रू। जबकि इधर इधर जो methods हैं या इधर इसका जो पर्पज है, जैसे यहाँ लिखा है टू टेस्ट हाइपोथेसिस, ऐसे ही describe a social phenomena naturally, उसके लिए जो हमें यूज़ की जाती है वो qualitative है। यानी हम अगर अपने प्रोफेशन की बात करें, nursing प्रोफेशन या जो आ, जो they those students they are come from science background, वहाँ पर quantitative research has little bit significant percentage, जबकि सोशल साइंस, आर्ट्स या इस तरह के सेक्टर में हमें qualitative research ज़्यादा कंडक्ट की जाती है, जबकि प्रोफेशनल कोर्सेज में quantitative research ज़्यादा फोकस की जाती है। I think मैंने जो आपको समझाया वो सुपरफिशियल इंट्रोडक्शन दिया दो चीज़ों का, qualitative एंड quantitative का, आपको ये समझ में आ गया होगा। मैं एक डिफरेंस और बताऊंगा आपको जल्दी कि quantitative research क्या होती है और quantitative research में मेनली अंतर क्या है। अगर आपको ये वीडियो Fifty percent भी अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो please like, share and comment. Thank you.